नमस्कार मैं मोंटू राजा एंटी करॉप्शन इंडिया से स्वागत है आपका आज हम दिल्ली के सिविक सेंटर पे खड़े हैं मेरे साथ में आप जो बिल्डिंग देख रहे हैं यह सिविक सेंटर जहां पे MCD के जो करमचारी है जो अधिकारी है वो यहां बैठते हैं तकरीबन जो दिल्ली का मुल्सिपल कॉर्पॉरेशन है वो यहीं से चलता है और मेरे पीछे अगर आप देखेंगे तो तमाम एक परदर्शन है हला बोल परदर्शन जो सफाई करमचारीयों द्वारा किया जा रहा है उत्तरपदेश की बात आपको याद होगा सम्मान समहरों करा जा रहा था जिसमें सफाई करमचारी जो महिला थी उसने योगी से कह दिया था कि सम्मान से कुछ नहीं होता पेड़ भरने से होता है तो वेतन बढ़ाओ उसके बाद जगा जगा यह जो धरने हैं यह देखे कि यहां जो आप धरना देने आई हैं क्या समस्तिया है क्यूं आई है धरना देने यह दो आजार चाहर समान रखेंगे तेरा समान रेस लिए यह देखो क्या होता है कि इतने सालों से में कारे कर रही है आप भी साथ में आएं किस चेत्र से आएं आप लोग लोग तो यह जो महिलाएं हैं कल्यान पूरी से आई हैं और भी कुछ महिलाएं हैं और लोग बैठें आगे क्या समस्तिया है क्यूं धरना दे रही हैं कितने सालों से काम कर रही हैं पच्ची साल हो गया अमेर अभी तक आप लोगो पक्का नहीं किया गया बुड़े हो गया अब क्या कहती है सरकार जब पूश कहते हैं तो अपने डी सी को नेता को मेर को जब बोलते हैं तो मेर वज़रा क्या कहते हैं काम नहीं करते हैं करोना वारियर्स हैं और देखिए आप समझ नहीं कोशिच कीजिए कि 25 साल हो गए हैं और जो लोग हैं उनको कुछ मिल नहीं पा रहा है यहां पर कुछ लोग भी हैं आईए इनसे भी जान लेते हैं क्या नाम है अपका अनिल बाजी तुर बाज़ा अनिल जी यहां धरना क् क्या समस्य हो इसलिए रहें जी हम कच्छी साल से कुण कच्छे करमचारी है ना हमारा कोई बैनी फिट मिल रहा ना हमें पका करे रहें बीजेभी सरकार ने ठाल ली है मैं आपको सबस्द बताना था ताहूं जिसको मुर्गा खाते उसको बोलते हैं चिकन पार्टी बकरा ख कर दो कि भूक करी तो चैर चैर पास पास महीने सेरी नहीं मिलती और हमारी को मांग मानी जाती हमारे साथ में एक देश में एक सो तलाहले भारत कि जाहर्यारा है बाबा शाब लोग वोड देते ओं सरकार बंके आती है तो किन मुद्व पर देते हो वोट मतला मुसल्मान टाइट हो जाए या हिंदू शुरूरत कि नहीं हमारी किसी ना हमें हिंदू समझाय जाता ना मुसल्मान समझाय जान चा Haggadar और सब से बड़ी हम इनसानीत मांने हैं हम धरम मझब को ज्यादा मेरता ही जेते in insanity सब्सक्राइब है और इन्सानित को देखते है आ bod बाल्मी समाज के साथ में बहुत ही बड़ा सोचन कि आ जातु किया है उश में सरकार उत्पर कोई बे साथ होित्व बाल्मीक स्माज की और सपाई sus Army셔서 कोई भी सरकार नहीं है जैय हिंज बारट ओससे बता रहा है वह ज़्सा आपके साथ ही कि कोई भी सरकार हो लेकिन जो बालमिकी समाज है या फिर जो एक तरह से कह सकते हैं जो सफाई करम चारी है उसका सोशन ही हो रहा है कितना इतिफाक रखते हैं आपको लगता सरकार नहीं सुन रही है हमारी कोई सरकार नहीं सुन रही 25-25 सालों से आपाई कच्छे पड़े हैं रेटार्मेंट होगे उनका कोई लाबांस नहीं मिला है और जो भी समस्या हो ऐसी कैसी कड़ी है हमारा कोई वो नहीं होता है एक हमारा सोशन करते हैं वीजेपी सरकार हो या आम आदमी सरकार हो कोई सीवी पार्टी हो कर रहे हैं तो आप तमाम जो सफाई करमचारियों के नेता हैं जो संकटन हैं जो यहां पर हल्दर्शन कर रहे हैं उनके जो नेतागर्ण हैं जो उनको अगवाही करना उनकी उनसे हम बात करेंगे हमारे सामने मौझूद है अभी जैवाधुआम चाहरण जी जो कि दिल्ली प्रदेश सवाई मजदूरियन के संदक्षक है सर धरना दे रहे हैं आप लोग क्या मांगे हैं पहले भी धरना दिया तो तंखानी दी और जो दो हजार चार से पक्के मानने के थे किन्यों कमिशनर ने तीनों स्थाई कमिटी चैरिमेन ने तिनों संदक्र करने हैं अब यह इनका अब उनको तो या तेरे से पक्का मानने के लिए आदेश निकाल देए लोग इसका हम बिरोद करते हैं दिल्ली किया अब की इस संदर में किसी मेर से डी से कमिशनर से बात हुए हैं किसी करूब मिटिक में नहीं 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 पाया है अगर के यह करेंगे संजी चंदेल जी मौजूद है दिल्टीपेश सफाई मजदूर यूनियन जो है उसके अध्यक्ष है सर यह बताईए कि आप लोग ने पहले भी धरने दिये हैं आप लोगी बासर कार मान नहीं रही है बीजेपी सरकार है में पिछले 15 साल से जब आप लोगा पहला धरने नहींगे बहुत आप लोग आप लोग आप लोग अवाद उठाते रहे हैं किसी अलती लगती है क्या कौन इसका जम्मेदार आपके चैनल का दन्यवाद करना चाहता हूं कि आप लोग इस चैनल के मध्याद के लोगों पुब्लिक के साथा है यह जैसे दिल्ली प्रतर शपाय में तर्फ परमांदर शीज चैनल जी ने बताया जो हमारी मुख्या मांगे है जो काफ़ी दिशे चली आ में मुख्या है हुए है जो पक्य होग ऐग तो नो झाल डिंसरे विल्ले है Если यह थो जाहिन दोनों दिल्ली के अंदर कि अन्दर खंक ढ़ना प्रस्तिक शार और ही फूसी गनम चाहरे है एक चारजब श्भाय है भैताए इंसके कि इसके वीन दिल्ली अगर यह पक्या मानते हैं इसके नहीं बहुत बड़ा दूर जाएगी तो अभी जब आपने बताया दो निकम जो हैं दो जो जो नहीं उसमें मान लिए इस डेली में नहीं माना जा रहा है ऐसा क्यों आपने मेर से मंतरी से ग्यापन दिया कोई आपने सवाल पूछा क्यों सब्सक्राइब मेर नहीं है अब हमरें सब्सक्राइब करी उसमें के अंदर अडिसे कमल सिंपा सिंदेग जाए थी लिए कोई जोस्ताबूत जबाब निदिया उन्हें जबाब देंगे आपको गर जाना है क्या नहीं मैं आपका कैसे दिखाए और यूनियन है हमारा संक्टन पहले ही कोट में जा चुका है मगर ये पहले तीन दिल्ली थी और उसमें दो दिल्लियों में तो मान चुके हैं कि हम 2004 से ही मान रहे हैं और जो EDMC थी उसमें वो नहीं मान रहे हैं उसमें वो हट दर्मी कर रहे हैं कि हम इस चीज़ को नहीं कर भी रहे हम उसी के विरोध में कर रहें कोड़ का तो दर्वाजा हम पहले जा चुक्त 네 आपके साथी झोडõ correspondsपला चुके हैं इस मैं पका नहीं कर जा रहा बाकई नहीं कर दिया gewoon पां। नहीं किया जा रहा है जो पां। किया करेंगे अपड़र में पहले भी दी हैं, कोई निश्कर्ण नहीं निकलता है. क्या करेंगे आगे आपके चैनल के माध्यम से में बताना चाहूंगा कि पूर्वी दिल्ली के इंदर जो यहां के निगम कमिशनर थे वो पूर्वी दिल्ली के करमचारियों का सोसन कर रहे थे बहुत बुरी तरह सोसन कर रहे थे वो नहीं चाहते थे पूर्वी दिल्ली के करम तो हम चाहते हैं जो पूरी दिल्ली के करमचारियों को वह पक्चा करें लाव कि यहां पे आप लोग धरना दे रहे नहीं माझन रहे हैं पंदरह साल सीटी के सरकार ने चारी बारिषते को ओरना देई हैं एतनी परेशान आपने छोटे चोटे बचिकों चोड़ के यहाँ पे बारिश में हैं। तो इस सरकार हमारे क्वेने स्थितography 5 अपर भूं can प्रणाद Story 3 दोम जयसी अभία क्वे अधती हैं हम सब लोग उखक्ठे हुए हैं अभी माँगे भी पूरी होगी लोगे भी मंहवाई जाएगी हमेशा सबकी नहीं चलेगी विए दो यह देखिए जैसे की बता रहे हैं कुछ न कुछ मुद्धा निकलेगा एक आस है जैसे की तव लोगों को कि निकल जाएगा एक उम्मीद पे दुनिया कायम है कि यहां भी लोग है कि उम्मीद है चीज हो भी क्या नाम है आपका मैं संजेब भार्चा दिल्ली परदेश को सद्रक्ष मैं उम्मीद की तुनिया कायम है 15 साल से नहीं हुई क्या एकता नहीं है कि ऐसा है वह कोशिस करने से हर काम होते हैं संग्रस हमारा नारा है संग्रस करेंगे जेल जाने से हम नहीं डरते हैं जाना होगा हम पूरी तरीके से करेंगे साथी कह रहे हैं कि 15 साल हो गए जेल जाने से भी हम नहीं डरेंगे और हम अपना हक लेंगे कैसे देखते हैं साथ हम तो जो हैं बिल्कुल वैसे भी मार रख एसे नहीं रहे हैं इससे तो पेड़ में जाकर ह हमारे बच्चों क्या खाएंगे 12000 रूपर मारा पेट पलता है सुनवाई नहीं हो रही है नहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही है पंदरा साल से बीजेपी को जिताते आ रहे हैं तो बीजेपी को समझना चाहिए कि सफाई सफाई करमचारी जो है वह कॉंग्रेस को बढ़िया मानने को अब तयार हो रहा है क्योंकि 15 साल से बीजेपी मौजूद है एंप सिटी के अंदर उसके बाद भी जो है कुछ इनका निशकर्ष नहीं निकल पा रहे हैं यह बताईए 15 साल से लोग जो हैं यह कह रहे हैं कि 15 साल स है लेकिन सफाई करमचारियों की जो समस्याएं थी जैसी की तैसी बनी हुई है कैसे देखते हैं पुरानी सरकार को अब की सरकार को सर जैसे कि आपके मैदम से आपके चैनल का बहुत बहुत धन्यवाद करतना चाहता हूं जो आपने इस मिसे में हमारा संग्यान लिया मैं आपकी जानकार के लिए 15 साल गया 50 साल से करमचारी जसका तस है 15 साल पहले भी कोई पक्ता नहीं हुआ जो 15 साल बीजेपी सरकार है उसन 2013 में नजवर्जोन में साउचोन का एक संकुलर पास हुआ था जो कि आज तक वो संकुलर तो पास हो गया वो काग्चों में फाइली बनके रह जया है लेकिन इस पे कोई सरकार वीजेपी सरकार ने पिछले साल से कोई अमल नहीं किया यह से जो उडर करमचारी को खिलाप हो सामिल हुए है नजवगर्ट को तमाम करमचारी साउप से करमचारी यहां है सरकार से देश खुश है मुसलमान को टाइट कर दिया है आप फुश नहीं है मुसलमान रोटी थो थोड़ा ही नद्य को खाने के लिए साब रोटी तो हम जो मैनद कर रहे हैं उस पैसे मिलेगी जब तक हमारे बच्चे सकुन नहीं जाएंगे तो देश का करेगा बच्चे तो हमारे बेकार हो ह expect ने जा रहे हैं अज उनके सख़्ुमकर कप्रा तक नही सबसे पहले समस्ट करमचारियों की तरफ से आपके चैनल का धन्यवाद करना चाहेंगे आज जो सोसल मीडिया है जो हकीकत में बड़ी मीडिया है वो तो आज चीत्ते के पीछे बड़ी हुई है क्योंकि चीत्ते को देख रहे हैं आज जो एक एक दिल के लिए मर रहे हैं एक बोजन के लिए मर रहे हैं अपनी सैलरी के लिए मिर रहे हैं जो पक्ता होने के लिए गवार ने डायरे उनको ने देख रहे आज दो जो चिता आया ना देश के अंदर उसको देख रहे ही मीडिया तुकि मनुस्ट कूँ देखेगी आज उन सपाइस हैनी को कूँ देखेगी जिसने करोना काल में सभी की जान बताई है देश को सवस्तर र देखेगी क्योंकि सपाइस हैनी को देखता है और देश को देखने वाले कोंगे देखता नहीं है तो देश की आका सफाय कर ने वाले ने को दिखाएगी नें दिखाएगी कोरोना वारियर जो है आज दिल्ली की सिविक सेंटर पे धरना दे रहा है सर क्या नाम है आपका कैसे देखते हैं मेरा नाम रणभीर सिंग चावरिया है मैं अंडियम से संयुक्त मोर्चे का पूरा देख्ष हूं और दिली नगर निकम समस्ति उनिन कोर कमेट्या उपाद देख्ष हूं और अधनिये साती आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपने हमारा दर्द पूछा और आपकर आकर के य अगर इनमें दिल के अंदर थोड़ी सी भी जगा होती तो हमारे सपाई कर्मचारी 20-20 साल से 24-25 साल से कच्चे पड़े हैं वो आज नियमित होते करोना काल के अंदर हमारे सपाई कर्मचारियों ने अपनी जान की परवाना करते हुए और अपने प्राणों की आउती देते हुए अपने देश के परती और जंता के परती एक वफादारी की मिसाल की है उचादीकारी और नेता सारे अपने घरों में छुपे वे थे जबकि कोरोना वारियर और मेडिकल पैरा मेडिकल दिली पुलिस डाक्टर ये सब सड़क पर थे लेकिन आज ऐसे हालात पैदा हो ग कोई सोच दोबारा से वर्तमान सरकार जो दिली में हैं और केंदर में उसी को दोर आ रही है हम इसका गोहर विरौद करते हैं यह दो दिली नगर निंगम समस्त यूनिन कोर कमेटी जो आज उसके बैनर तले यह परतासन किया जा रहा है आज तो केवल परतासन और धरना है औ सरकार नदारत है सुन नहीं रही है सालों से आप लोगी बात कैसे देखते हैं मतलब धरने बहुत हो गए अब एक्शन के लिए क्या सोचा आगे कि रणीत क्या है नहीं हमने जो मुद्दे हैं उनके लिए कोर कमेटी के नेतरतों में धरना चल रहा है और कोर कमेटी ने बाकएदा नोटिस दिया है आज का पदसिगा था आने वाली 14 तारीक को महरताल का ऐलान करा हमने वहारताल को अब सफल मनाएंगे और दिली में जिस तरह से यह अधिकारी और सरकार का जो रवया है वो बिल्कुल निंदनिया है उस रवये के खिलाप हम लोग संगर्थ करेंगे और सफाई कर अब जरे को न्याइद दिला कर रहेंगे जो बीजेपी है उसके अंडर एमसिटी है क्या आपने लगी से मेयर से उच अधिकारियों से कमिशनर से बाचीत करते हैं सालों से आप लोगों सिर्फ आसवाशन नहीं मिल ला है आप लोग घिजर्ड की बात नहीं करते हूं से देखे हमने दिल्ली में निगम पार्षा से लेकर के और प्रधान मंतिर तक भारतिन दर पार्टिय कोई हमने आए अधिकारी छोड़ा नहीं है जिससे बात ना कियो है जिसको जानकारी ना हो हमारे इस आंदोलन की लेकिन शरम की बात है यह कि ना तो मोधी सरकार और ना दि कर रही है और सफाई मोध्रों को पीछने पर लगी हुई है उनका शोसन कर रही है बड़ा अक्या चारक कही कही महां तक तंखा नहीं मिलती कौन सी किताब में लिखा है मानने नहीं कुछ नयाले ने भी बोल दिया कि सफाई करमचारी तंखा साथ तरक से पहले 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 है ऐं कि हमने 2003 से मानेगे क्यों मानेगे सारे काग्..ड़ात हमारे पास में है और हम 9 से Jadiilat कि दिल्ली का मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल और निगम का जो सत्ता बैटी है भाजपा ये इनको शासे चलाना नहीं आता कॉंग्रेस भी पार्टी थी उसके टाइम में कभी किसी एक महीने भी तंका किसी नहीं रुकी कभी एक महीने भी तंका नहीं रुकी लोग बा देखनी रहें गरीब आद्वी को पिष्टे पे लगे हुए हैं कि भाशन तो बड़ बड़ देते हैं बाशन की बाते बड़ बड़ी हैं कि हम अच्छे दिन लाएंगे लेकिन हम तो इससे फुर्याद करते हैं हमारे वही दिन लाता जो पहले थे तो जैसे इनको समर्थन म कादनी लोग गोड़ पीचे भी को दे रहे इसके पीचे और कुछ नहीं है केवल और केवल धरम वाद है धरम को आडब लगाकर के याड़ लगाकर के और यह सत्ता में काभी होते जा रहे हैं यह जानते हैं इस बात को इनोने हिंदुस्तान के लोगों की नाज़ पकड़ी है हिंदुस्टान का भारतवार्श का अव्यक्ति, वो धार्मीक विचारदरा का अत्मि है, और उसका के मुद्दे यह उठाते है, हिंदु-मुस्लिम की बात करते हैं, और लोगों को लोगों से पालने की बात करते हैं, यही कारण ने ठेकेदारी परता जादे बढ़ गई है लेकिन उसके बावजूद भी वह मजबूर है कि धार्मिक भावना को लेकर के उनके जासे में आकर इंको वोट दे रहा है बहुत बहुत ओश्किरे ईसलाइए चरकार तो घ्रम गई में सब्सक्राइब के बीसिक का राएए रह submission को कि और वॉर. आपकी राय कमेंट दो और अपने विचार हमसे आप साजा कर सकते हैं अगली अपडेट के साथ आपके सामने फिर प्रस्तुत होंगे नमस्का सब्सक्राइब करें हमारे यूटीब चैनल को और बने रहें हमारे साथ